नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नए video में। दोस्तों, अगर आप भी अपने घर के सीढ़ियों के ऊपर कुछ इस प्रकार के टाइल्स लगाते हैं जो कि बहुत ही सस्ता होता है या कच्ची टाइल्स होती है या जिसमें कि बहुत ही ग्रुप बने होते हैं, जैसा कि आप इस video में देख पा रहे हैं, तो आप ऐसी टाइल्स लगाने से सीढ़ियों के ऊपर बचें। अगर फिर भी आप ऐसी टाइल्स अपने सीढ़ियों के ऊपर लगाते हैं तो कुछ ही समय बाद उस टाइल्स को निकालना पड़ सकता है। क्यों निकालना पड़ सकता है, आगे मैं आपको इस video में बताने की कोशिश करूंगा। अभी जो आप ये सामने देख रहे हैं video में जिसके भी रिपेयरिंग चल रही है, ये वही टाइल है जिसकी video मैं अभी आपको शुरुआत में दिखाया हूँ। दोस्तों, ये क्या रीज़न है, क्यों निकाल रहे हैं? सबसे आ, जो इसका बड़ा रीज़न है, ये यहाँ पे जो टाइल्स लगा है ये कच्ची टाइल्स है और ये जो दीवार, जो वॉल टाइल्स होते हैं जो दीवारों पे लगते हैं उस प्रकार के टाइल्स है। और ये कच्ची टाइल्स होने की वजह से आप चाहे इसमें जितना भी सीमेंट डाल लो, घोल डाल लो, वे एक समय के बाद सूख जाते हैं और ऐसी टाइल्सें आवाज़ करने लग जाती है और जब उस पर वज़न पड़ता है तो ये टाइल्स टूट जाती है। सबसे पहला रीज़न तो इसका ये होता है। दूसरा इसका सबसे बड़ा रीज़न होता है, अगर आप इस प्रकार के टाइल्स लगाएंगे अपने सीढ़ियों के ऊपर तो इसकी सफाई करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होता है। दोस्तों, वैसे जो जीने के ऊपर टाइल्स लगता है तो वहाँ पर साफ़ सफाई रखी जाती है, लेकिन फिर भी इस प्रकार से छोटे छोटे ग्रुप बने रहेंगे तो इसको आपको लगाने के समय या तो हो सकता है सीमेंट जम जाए, उसको छुड़ाने में आपको काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, या जब लग जाए फिर भी इसकी साफ़ सफाई के लिए आपको बहुत ही दिक्कत होगा। तो दोस्तों, ये दो बड़े बड़े जो मेन कारण है वे हैं, एक तो ये कच्ची टाइल्स है जो सूख जाता है, इसका सीमेंट जो भी होता है नीचे, और इस पर वजन पड़ने से ये टूट जाता है, और दूसरा ये साफ़ सफाई अच्छे तरीके से नहीं हो पाता है। और दोस्तों, ये जैसा कि आप सामने देख रहे हैं, ये लुक वाइज भी इतना अच्छा टाइल्स नहीं है, लेकिन फिर भी दोस्तों लोगों को अपना अपना पसंद है और जिन्हें जो पसंद होता है उस हिसाब से वे टाइल्स लगाते हैं। फिलहाल मैं आपको ये दिखाता हूँ कि ये टाइल्स कच्ची कैसे हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पे देख रही है, जो जीने पे टाइल्स लगा है, यही टाइल्स यहाँ पे मैंने यहाँ पे बाहर रखा हुआ है और इसको जैसा कि आप यहाँ पे देखिए, ये कच्चा टाइल्स है और इसको मैं अभी पानी में भिगो के आपको दिखाऊंगा, पानी में इसको डाल के दिखाऊंगा और फिर देखते हैं कि ये टाइल्स कच्चा है या पक्का है। दोस्तों, जो वॉल टाइल्स होती है, जो दीवार की लगने वाली टाइल्स होते हैं, तो उसको हमें क्या करना होता है, लगाने से पहले उसको पानी में अच्छे तरीके से भिगाना होता है और उसके बाद हम उसको लगाते हैं। और जो पक्की टाइल्स होती है, जो बड़े हाइलाइटर होते हैं जिसको पानी की ज़रूरत नहीं होता है, या फर्श वगैरह में जो टाइल्स लगता है, जो पक्के टाइल्स होते हैं, उसको अगर आप पानी में रखेंगे तो उस बुल्ले नहीं निकलेंगे। वहीं पर अगर आप कच्ची टाइल्स रखेंगे, जो कि वॉल वाले जो टाइल्स होते हैं, तो कुछ इस प्रकार से उसमें बुलबुले निकलेंगे, जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं। आ, आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ जो टाइल्स है अभी मैं पानी में इसको डाला हूँ और अभी देखिए इसमें से अभी बुलबुले निकल रहे हैं। इसका मतलब साफ है ये टाइल्स कच्ची है। अगर ये पक्की टाइल्स होती तो इसमें से बुलबुले वगैरह नहीं निकलता। तो दोस्तों अगर आप जीने के ऊपर, आप अपने सीढ़ियों के ऊपर टाइल्स लगा रहे हैं तो आप कोशिश करें कि पक्के टाइल्स लगाने की, या सबसे बेहतर होगा कि आप वहाँ पे मार्बल लगाएं अपने जीने के ऊपर। इससे आपके थोड़े से जो खर्चे हुए बढ़ जाएंगे, लेकिन इसमें लगाने का जो चार्ज आएगा, जो मिस्त्री आपके रहेंगे वे जितने समय में ये टाइल्स लगाएंगे उससे कहीं कम समय में आपका मार्बल लगा देंगे और कहीं इससे जो इसकी जो लाइफ है इससे कहीं दो से चार गुना ज़्यादा मार्बल का होता है। तो आप ये कोशिश करें कि जीने के ऊपर मार्बल लगाया जाए और इस प्रकार की टाइल्स टाइल्स जो है जो कि कह सकते हैं कि बहुत अच्छा नहीं है, तो इस प्रकार की टाइल्स से बचा जाए। दोस्तों इस प्रकार की टाइल्स अक्सर जो लोग सस्ते के चक्कर में भी लगा लेते हैं या जिनको ज़्यादा पता नहीं होता है वे भी लगा लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं इसी में का टाइल्स जो है जीने वाला टाइल्स यहाँ पे बचा हुआ है और यहाँ पे इसको वॉल्स में लगाया गया है। फिर भी ये वॉल्स में लगाने के बाद भी कुछ इतना खास ये टाइल्स नहीं है, आ, लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया हूँ कि लोगों की अपनी अपनी पसंद है, जिनको जिस हिसाब से पसंद आता है, जैसा काम करवाना होता है उस हिसाब से काम करवाते हैं। आपसे मैं यही कहना चाहूँगा कि इस टाइ इस टाइप्स की जो टाइल्स है ऐसे लगाने से आप बचें। अगर रेट के हिसाब से देखेंगे तो इस प्रकार के जो टाइल्स होते हैं थोड़े सस्ते ज़रूर होते हैं, लेकिन जितना सस्ता ये पड़ता है उससे कहीं ज़्यादा महंगा बाद में पड़ जाता है। दोस्तों ये जो टाइल्स है ये इस प्रकार की टाइल्स पंद्रह से बीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आराम से मिल जाता है। वहीं आप अगर अच्छी टाइल्स लेते हैं और पक्की टाइल्स लेंगे जो फ्लोर वगैरह में लगता है तो वे भी टाइल्स आपके जो है पच्चीस से तीस रुपये पर स्क्वायर फीट में अच्छा टाइल्स मिल जाता है। वहीं अगर मार्बल की बात करें तो वे भी पैंतीस से चालीस रुपये में आ, जो सीढ़ियों के ऊपर लगते हैं इस प्रकार की मार्बल लग जाते हैं। तो आप थोड़े से पैसे लगाएं और कोशिश करें कि जीने के ऊपर मार्बल ही लगाया जाए, इस प्रकार की टाइल्स लगाने से बचें। दोस्तों अगर आप सस्ते के चक्कर में जाएंगे तो आपको बाद में बहुत महंगा पड़ जाएगा सभी चीज़ों से। आप इनमें मिस्त्री ज़्यादा लग जाएंगे लगाने में, मार्बल में कम लगेगा और ये बहुत जल्दी ये या तो बजने लग जाएगा, आवाज़ करने लग जाएगा, इस पर वजन पड़ेगा तो टूट जाएगा। वहीं मार्बल की लाइफ बहुत ही ज़्यादा होता है और आप मार्बल की रिपॉलिश भी कर सकते हैं, इसमें आप कुछ नहीं कर सकते। ये गंदा हो गया या कहीं से टूट गया तो आपको इसको हटाना ही पड़ सकता है, बाकी इसका कोई दूसरा इलाज नहीं है। तो दोस्तों मुझे लगता है जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था मैं आपको बता चुका हूँ। video आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर लिखें। मैं आपसे मिलूंगा किसी नए video में जो कि ऐसे ही घर मकान से रिलेटेड होगा। आप अपना और अपनों का खूब ख्याल रखें, खुश रहें। Thank you, जय हिंद।